Hello viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मेयोनीज़ पास्ता की रेसिपी। बहुत ही यूनिक स्टाइल में पास्ता बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी, लजीज और क्रीमी पास्ता बनकर तैयार हो जाता है। बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा। शाम के वक्त जब छोटी सी भूख लगे तब आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए भी आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले हम पास्ता बॉईल करेंगे, इसलिए हमने एक लीटर पानी लिया है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टीस्पून नमक, साथ ही में ऐड कर देंगे हाफ टेबलस्पून तेल और इस पानी को हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे हाई फ्लेम पर। हाई फ्लेम पर हमने पानी को अच्छे से बॉईल कर लिया। इसमें हम ऐड कर देंगे 200 ग्राम पास्ता। इसे एक बार चला लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम करके मीडियम फ्लेम पर हम इन पास्ता को 10 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट तक अच्छे से पास्ता को बॉईल करने के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। इस तरह हमें पास्ता को सिर्फ 80% तक बॉईल करना है। अब हम पास्ता को इस पानी में से तुरंत निकाल लेंगे। हमने दो टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया। इसमें ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को हम तेल में अच्छे से सोटे कर लेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा गोल्डन ना हो जाए। देखिए, इस तरह से लहसुन को हमने गोल्डन होने तक अच्छे से तेल में सोटे कर लिया। इसमें हम ऐड कर देंगे एक बड़ी साइज़ की प्याज जिसको हमने बारीक काट लिया है और तेल में हम प्याज को अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज जब इस तरह से सॉफ्ट होने लगेगी तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और आधी गाजर, इसको भी हमने बारीक काट लिया है। अब गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और वेजिस को हम दो से तीन मिनट तक तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो हमने वेजिस को थोड़ा क्रंची होने तक हाई फ्लेम पर फ्राई कर लिया। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, एक टीस्पून ओरेगेनो, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून नमक या फिर स्वाद अनुसार नमक। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चिली फ्लेक्स की क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर दें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में ऐड कर देंगे चार से पाँच टेबलस्पून पानी। मिक्स कर लेंगे और इसी के साथ हम इसमें मेयोनीज़ ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने पाँच टेबलस्पून वेज मेयोनीज़ लिया है।
अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। देखिए, इसमें हाई फ्लेम पर एक उबाल आ चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे हमारे बॉईल किए हुए पास्ता। क्योंकि हमने पास्ता को बॉईल करते वक्त इसमें हाफ टेबल स्पून तेल ऐड किया था, तो ऐसा करने से क्या हुआ कि आपस में बिल्कुल भी चिपके नहीं है। साथ ही में हम ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून टोमेटो केचप। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक चीज़ की स्लाइस। अगर आपको चीज़ का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है तो आप चीज़ की स्लाइस की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। और इसे कवर करके लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट तक इसे कवर करके हमने इसे लो फ्लेम पर पका लिया। चीज़ जो है वो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। इसे हम पास्ता के साथ मिक्स कर लेंगे। देखा आपने कैसे झटपट बहुत ही आसानी से हमने मेयोनीज़ पास्ता बनाया। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे सर्व कर लेंगे। इसे सर्व करते वक्त चिली फ्लेक्स से गार्निश करेंगे। ये स्टेप बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद है तो ही इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कीजिएगा। साथ ही में खाने के लिए तैयार है डिलीशियस mayonnaise pasta. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। और प्लीज़ जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।